मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI शुद्ध भारतीय आप बिहार के तमाम दसवीं कक्षा में अध्ययनरत छात्रों के लिए <clears throat> पुनः एक लाजवाब लेक्चर श्रृंखला लेकर के हाजिर हूं और इस बार इतिहास के समाजवाद और साम्यवाद चैप्टर से संबंधित मैं आपको अत्यंत ही रोचक ज्ञानवर्धक जानकारी आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। इसको मैं दो भाग में प्रस्तुत करूंगा, लेकिन इसके पहले मैं आपको आपसे आग्रह करूंगा कि यदि अब तक आपने मेरे चैनल SUNILJEE KHANTI BIHARI को सब्सक्राइब न किया है तो आप बिहार में कहीं से भी दसवीं कक्षा में अध्ययनरत हो, चाहे आप मान लीजिए पटना हो, मुजफ्फरपुर हो, दरभंगा हो, आरा हो, वैशाली हो, दरभंगा हो, समस्तीपुर हो, कटिहार हो, कहीं से भी आप अध्ययनरत हो या गांव के गरीब कस्बे से हो, आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, बिल्कुल फ्री है, किसी भी तरह का कोई शुल्क नहीं लगेगा। आइए बिना राग लपेट के समाजवाद कहते किसको हम, मैं इसको दो भाग में प्रस्तुत करूंगा। पहला आपका भाग ये है और इसको पूरा सुनेंगे तब दूसरा भाग सुनेंगे। समाजवाद किसको कहते हैं? समाजवाद एक विचारधारा है। समाजवाद कोई वस्तु नहीं है, कोई टॉफी नहीं है, चॉकलेट नहीं है। आप ध्यान रखेंगे जिसके अंत में वाद लगा रहेगा वो विचारधारा है, एक भावना है और वो दिखाई नहीं पड़ेगा। तो समाजवाद एक विचारधारा है जिसमें निजी स्वामित्व के जगह सामूहिक स्वामित्व और धन के समान वितरण पर जोर दिया गया है। तो निजी स्वामित्व के जगह पर किस चीज का? समूह का स्वामित्व और धन के समान वितरण पर। इन्हें जी एक आदमी मालामाल हो और एक आदमी कंगाल हो, समाजवाद इसको कहते हैं। समाजवाद एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जिसके अंतर्गत उत्पादन के सभी साधनों पर और कारखाना हो चाहे विपणन हो, सरकार का एकाधिकार होता है। समाजवादी व्यवस्था में शोषण उन्मुक्त समाज की स्थापना ये मुख्य उद्देश्य रहता है, जिसमें शोषण ना हो, कोई पूंजीपति श्रमिक का शोषण न करे। इस तरह की व्यवस्था में उत्पादन निजी लाभ के लिए न होकर के समाज के हित के लिए होता। इसीलिए इसका नाम पड़ा समाजवाद, समाज के लिए, न कि किसी निजी हित के लिए। अब आइए अगला, समाजवाद की उत्पत्ति। तो समाजवाद की उत्पत्ति का बीज औद्योगिक क्रांति में ही छुपा हुआ है। क्योंकि पूंजीपति अपने निहित स्वार्थ के लिए या मिल मालिक श्रमिक का शोषण करने लगे। श्रमिक को 18-18 घंटा काम लेते थे, उनको पेमेंट सही ढंग से नहीं देते थे, वेतन सही ढंग से देते नहीं थे, जिसके कारण श्रमिक की स्थिति दिन ब दिन गिरने लगे। वो पूंजीपतियों के दया पर जीवित रहने लगे। जब वो थोड़ी सी भी विरोध करते थे तो उनको निकाल दिया जाता था। तो इस कारण क्या हुआ कि पूंजीपति ने इतना शोषण किया श्रमिक का और स्पष्ट रूप से समाज उस समय दो भागों में बंटता हुआ नजर आया, एक पूंजीपति वर्ग और दूसरा श्रमिक वर्ग।
तो आर्थिक क्षेत्र में जो ये नया दो वर्ग आ गया, तो इसमें इसी आर्थिक क्षेत्र में तब समाजवाद की विचारधारा, भावना ये उपजी। जब जब कोई संकट आता है, जब जब कोई शोषण होता है, तो निश्चित कोई न कोई क्रांतिकारी, कोई न कोई चिंतक, कोई न कोई उसका विरोध करने वाला आपको पैदा ले ही ले लेता है। वो परिस्थिति की उपज होती है। तो समाजधारा, विचारधारा को फैलाने में कुछ विद्वान का महत्वपूर्ण भूमिका रहा। उन विद्वान का नाम मैं आपको कहता हूं Saint Simon, Fourier, Louis Blanc, Robert Owen और कार्ल मार्क्स। तो खैर इनका नाम सच पूछिए तो शायद शायद ही कोई व्यक्ति होगा जो इनके नाम से परिचित ना होगा। और इनके मित्र फ्रेडरिक एंगेल्स, इन लोगों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इन लोगों ने औद्योगिक संगठन और पूंजीपति श्रमिकों के बीच पारस्परिक संबंध का एक नया कॉन्सेप्ट इन्होंने लाया। और समाजवादी इसमें हम जो अध्ययन करेंगे तो इसको हम दो भाग में बांट सकते हैं, एक मार्क्स से पहले का कार्ल मार्क्स के और एक कार्ल मार्क्स के बाद का, क्योंकि कार्ल मार्क्स ने पूरी तरह से थियरी ही बदल दिया, पूरी तरह से सिद्धांत ही बदल दिया। तो सबसे पहले यूटोपियन समाजवाद के बारे में हम लोग जानना चाहेंगे। यूटोपियन को एक और नाम से हम जान सकते हैं। यूटोपियन को हम ये कह सकते हैं कि वैज्ञानिक समाजवाद। वैज्ञानिक समाजवाद, यूटोपियन समाजवादी में एक उसमें थोड़ा सा हम ये कहेंगे उसका वीकनेस क्या था, कमजोरी क्या था कि ये बहुत ज्यादा आदर्शवादी था। आदर्शवादी जैसे कि जैसे गांधीवादी का विचारधारा है या गांधी का विचारधारा था कि यदि कोई गाल में एक थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल भी बढ़ा दो, शायद अभी व्यवहारिक नहीं है। यदि आप इस तरह से गांव समाज में विवाद में एक गाल बढ़ाइएगा तो दूसरा गाल पर, और एक गाल पर थप्पड़ लगाए दूसरा गाल पर भी आप थप्पड़ लगाने के लिए कहेगा तो तीसरा बार बार आपको शोषण करता रहेगा। तो इसमें वो व्यवहारिक नहीं रह गया है, उतने ज्यादा आप आदर्शवादी न बने, व्यवहारिक होना चाहिए ये। तो अधिकतर यूटोपियन विचारक जो थे वो फ्रांसीसी थे, वो ये सोचते थे कि शांतिपूर्ण व्यवस्था में परिवर्तन होना चाहिए, क्रांति के साथ नहीं। तो यूटोपियन का अर्थ ही होता है स्वप्नदर्शी, जो, जो आगे की क्या होगी उसको स्वप्न के रूप में सजोता है और उसको प्राप्त करने की कोशिश करता है। इसका प्रवर्तक जो थे, इसमें भूमिका महत्वपूर्ण निभाने वाले हम सेंट साइमन मान सकते हैं। और सेंट साइमन का यह मानना था कि राज्य और समाज एक दूसरे का शोषण ना करे, बल्कि मिलजुल करके काम करे, और उसके बाद प्रत्येक को उसकी क्षमता के अनुसार कार्य काम मिलना चाहिए।
और फिर एक फ्रांसीसी यूटोपियन चिंतक आया, उसका नाम था लुई ब्लां। उसने क्या किया, वो पॉलिटिक्स में भी हिस्सा लिया और उसका कहना था कि जब तक हम पॉलिटिक्स राजनीति में हिस्सा नहीं लेंगे तब तक बड़ा मुश्किल है कि हम कुछ विचारधारा में परिवर्तन कर पाएँगे। तो लेकिन धीरे धीरे फ्रांस के बाहर इस यूटोपियन समाजवाद भी फैला और ब्रिटिश उद्योगपति रॉबर्ट ओवन इसने इसने एक नई सोच के तहत लाया कि वो स्कॉटलैंड स्कॉटलैंड याद रखिएगा, वहाँ पर उसने ल्यू नुनार्क नाम के स्थान पर फैक्ट्री स्थापित किया। उससे पहले यह मानना था कि कि श्रमिक से जम करके काम कराओ, उसको पैसा कम दो, लाभ का अधिक हिस्सा अपने पास रखो, श्रमिक को 18-18 घंटा काम कराओ, किसी दिन छुट्टी न दो और लाभ अधिक से अधिक पूंजीपति रखे तो वो आगे बढ़ेगा। लेकिन इन्होंने इस कॉन्सेप्ट के ठीक विपरीत कहा कि यदि श्रमिक असंतुष्ट होगा, श्रमिक यदि निराश होगा तो वो अच्छा ढंग से काम नहीं करेगा और वो फैक्ट्री लाभ में उतनी नहीं आएगी। उनका ये मानना था, उनका ये मानना था कि रॉबर्ट ओवन का कि संतुष्ट श्रमिक ही वास्तविक श्रमिक है और वही बहुत अच्छा लाभ पैदा करेगा। और इन्होंने कहा कि नहीं, श्रमिक और मालिक के बीच वर्ग संघर्ष न होना चाहिए, बल्कि समन्वय होना चाहिए, मेल होना चाहिए, एक दूसरे की भावना की समझ होनी चाहिए, एक दूसरे के दुख सुख में साथ रहना चाहिए। और देखा भी गया, उन्होंने देखा भी कि जब श्रमिक का उन्होंने वेतन बढ़ाया तो अचानक फैक्ट्री का लाभ बढ़ने लगा। ये एक नया कंसेप्ट था। लेकिन इसके बाद जो एक महान विद्वान आए और वो चिंतक आए, उनका नाम था कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स से आपको ऑब्जेक्टिव हो, सब्जेक्टिव हो, जम करके प्रश्न पूछेगा। कार्ल मार्क्स एक महान चिंतक थे। उन, उन्होंने अठारह सौ सड़सठ, याद रखिएगा, अठारह सौ सड़सठ, 1867 में दास कैपिटल नाम की पुस्तक लिखी थी, जिसको समाजवादियों का बाइबल भी कहा जाता है। समाजवादी का बाइबल किसको कहा जाता है? याद रखेंगे, यह कहा जाता है दास कैपिटल। दास कैपिटल किसने लिखा था? याद रखेंगे, कार्ल मार्क्स ने लिखा था। यह कई जगह पूछेगा। कार्ल मार्क्स का जन्म 5 मई 1818, याद रखिएगा, कब? 5 मई 1818, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। 5 मई अठारह सौ अठासी, अठारह सौ अठारह, अठारह, पांच मई 1818 को जर्मनी के रा, राइन प्रांत के ट्रियर नगर में हुआ था। कार्ल मार्क्स मूल रूप से यहूदी थे, लेकिन इनके पिता हेनरिक मार्क्स जो कि वकील थे, वो ईसाई धर्म ग्रहण कर लिए। और कार्ल मार्क्स 1843 में 1843 में बचपन के मित्र जेनी से विवाह किए। जेनी धनाढ़ थी, कार्ल मार्क्स समान परिवार के थे, लेकिन फिर भी उन्होंने विवाह किया। और जेनी, मित्र जेनी अंत अंत तक कार्ल मार्क्स के साथ रही, उनके सिद्धांत के साथ रही, सोच के साथ रही और दुख सुख में उनके साथ रही। यह भी एक एक, एक हम कह सकते हैं जी त्याग से परिपूर्ण पत्नी कार्ल मार्क्स को मिली, ये भी उनको आगे बढ़ने में महत्वपूर्ण भूमिका इनमें। कार्ल मार्क्स हीगेल के विचार से प्रभावित थे। हीगेल जर्मनी के बहुत बड़े चिंतक थे, ये उनसे प्रभावित थे। लेकिन राज, राजनीतिक और सामाजिक इतिहास पर वो मॉन्टेस्क्यू और रूसो के विचार से प्रभावित थे। मॉन्टेस्क्यू और रूसो ये फ्रांसीसी क्रांति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाए थे। और कार्ल मार्क्स का एक मित्र जो आजीवन रहा, आजकल वाला मित्र नहीं, बिहार में जे, जेब हरा है तो आपके साथ है, जेब जब मान लीजिए सूख गया तो निकल गया, ऐसा नहीं मित्र। वो ऐसे मित्र जो सिद्धांत सोच के साथ सुख दुख दोनों में साथ थे, उनका नाम था फ्रेड, फ्रेडरिक एंगेल्स। क्या नाम था याद रखिएगा, कार्ल मार्क्स से मित्र जो आजीवन मित्र रहे फ्रेडरिक एंगेल्स, ये आपको ऑब्जेक्टिव में पूछेगा, वस्तुनिष्ठ में पूछेगा। 1848 में 1848 में साम्यवादी घोषणा पत्र जारी किया और यह घोषणा पत्र अत्यंत महत्वपूर्ण था, याद रखेंगे इसको। तो कार्ल मार्क्स का यह मानना था कि ये जो इतिहास है ये उत्पादन के साधनों पर नियंत्रण किसका हो, इसी का निरंतर संघर्ष की कहानी है। उन्होंने ये कहा कि इतिहास और कुछ विशेष चीज नहीं है, बल्कि इसमें कि उत्पादन पर नियंत्रण किसका हो, बस इसी के पीछे संघर्ष होता रहता और ये संघर्ष चलता रहता है। और प्रत्येक घटना के पीछे उन्होंने कहा आर्थिक शक्ति है, और आर्थिक शक्ति के कारण युद्ध लड़ाई झगड़े, उस पर नियंत्रण करने के कारण युद्ध लड़ाई झगड़े हुए हैं। कार्ल मार्क्स ने छह ऐतिहासिक चरण बतलाया, स्टेज बतलाया, डिफरेंट फ़ेज़ बतलाया। उन्होंने कहा सबसे पहले आदिम साम्यवादी युग था। आदिम मीन्स की प्राचीन, बहुत पहले पूर्व का, साम, साम मीन्स होता है बराबर युग। उसके बाद दास्ता युग आया, एक वर्ग आगे बढ़ गया और एक वर्ग को गुलाम बना लिया। फिर आया सामंती युग। सामंती युग माने कुछ व्यक्ति ज़मीन को संग्रह ज्यादा कर लिए और कुछ व्यक्ति के पास ज़मीन बहुत ज्यादा हो गया, अब अधिकांश व्यक्ति के पास ज़मीन नहीं रहा। फिर आया पूंजीवादी युग। पूंजीवादी युग क्या हुआ कि फैक्ट्री लगाया, उद्योग लगाया, उद्योग लगाया, तो एक वर्ग पूंजीपति हो गया और एक वर्ग श्रमिक हो गया। लेकिन फिर धीरे धीरे श्रमिक में चेतना आई, श्रमिक में जागरूकता आई, तब आया समाजवादी युग, तब उस पर कि संपूर्ण समाज का नियंत्रण बढ़ने लगा। इसके बाद आया साम्यवादी युग कि सब लोग बराबर हैं। इन्होंने इतने फ़ेज़ को बांटा और कहा ये, और ये फ़ेज़ क्रमबद्ध ढंग से आता है। कार्ल मार्क्स ने तब अठारह याद रखिएगा 1864 में अंतर्राष्ट्रीय संघ की स्थापना की थी। और उन्होंने कार्ल मार्क्स ने कहा कि देखो मजदूर, तुम्हारे मुक्ति के लिए कोई फरिश्ता बाहर से नहीं आएगा, कोई तुम्हारे मुक्ति के लिए कोई महानायक नहीं आएगा, तुम अपनी मुक्ति स्वयं देखो, तुम स्वयं तलाशो।
और यदि स्वयं नहीं तलाशते हो तो तुम्हारे मुक्ति के लिए कोई दूसरा नहीं आवेगा। तो उन्होंने कहा कि आप मजदूर स्वयं अपने प्रयत्न से ही मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं और इसके लिए पूंजीपति का विनाश जरूरी है। जब तक पूंजीपति का तुम मनोबल छोटा उसमें दबाओगे नहीं, जब तक उनका पूंजीपति को तुम अंदर से तोड़ नहीं दोगे, तब तक तुमको मुक्ति नहीं मिलेगी। और इस सम्मेलन में पहली बार नारा लगाया का कि अधिकार के बिना कर्तव्य नहीं और कर्तव्य के बिना अधिकार नहीं। कौन सा नारा? अधिकार के बिना कर्तव्य नहीं और कर्तव्य के बिना अधिकार नहीं। उसके बाद 14 जुलाई अठारह सौ नवासी को पेरिस में एक सम्मेलन हुआ और विभिन्न देश के समाजवादी दल को पुनः, जिसमें 400 प्रतिनिधि भाग लिए थे, पुनः कार्ल मार्क्स ने एक जगह उनको एक जगह एकत्रित किया और इसको द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय संघ के रूप से इसको जाना जाता है। और उस दिन यह निर्णय लिया गया उस सम्मेलन में कि 1 मई को मजदूर दिवस मनाया जाएगा और संपूर्ण मजदूर के शक्ति प्रदर्शन के लिए ये दिवस मनाना जरूरी है। और मजदूर के लिए 8 घंटा से ज्यादा काम उसको कहा गया कि ये सही नहीं है, मजदूर 8 घंटा ही काम करेंगे। इसके बाद यदि स्वेच्छा से काम करते हो तो ओवर टाइम उनको देना होगा। ये नहीं कि मजदूर को रख लिए और 18 घंटा 20 घंटा इस तरह का काम करवाए और सातों दिन काम करवाते रहे, छुट्टी नहीं देंगे। मजदूर की स्वेच्छा है तो वो करेगा, लेकिन 8 घंटा से अधिक के लिए ओवर टाइम मिलेगा। तो 1 मई 1890 को सारे यूरोप और अमेरिका में मजदूर हड़ताल पर गए और उसी के बाद 1 मई अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में जाना जाने लगा। इस तरह से समाजवादी की धारणा परिपक्व हुई, मजबूत हुई और कार्ल मार्क्स का ये बहुत बड़ा, इन्होंने एक इतिहास की धारा, सामाजिक चिंतन की धारा, विचारधारा से संबंधित इन्होंने सोच को ही बदल दिया। और मैं इस खंड में अभी इतना ही आपको प्रस्तुत कर रहा हूं, चूंकि ये चैप्टर कुछ बड़ा है और पुनः मैं आपको दूसरा इसका भाग लेकर के और हाजिर होऊंगा, जहां पर मैं आपको 1917 के बोल्शेविक क्रांति के बारे में, रूस के क्रांति के बारे में, लेनिन के बारे में, ट्रॉट्स्की के बारे में और फिर इन सब के बाद स्टालिन के स्टालिन के बारे में बतलाऊंगा, बहुत लाजवाब ढंग से बतलाऊंगा। लेकिन पुनः मैं सभी छात्रों जो बिहार के जितने भी हैं 10वीं कक्षा में अध्ययनरत, उनके लिए मैं आग्रह करूंगा कि आप मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम ही है SUNILJEE KHANTI BIHARI, इसको आप सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों में बांट दें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और साथ में बेल आइकन बटन को दबा लें कि जब जब मैं आपके लिए वीडियो अपलोड करूं तब आपको सबसे पहले इसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI, शुद्ध भारतीय, आपसे यहीं विदा ले रहा हूं। जय बिहार, जय भारत।